सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड, ठीक है। क्लास थर्ड से लेकर एट्थ तक के सभी बच्चों के लिए ये वीडियो बनाई गई है, तो आप इस वीडियो को प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। देखिए यहाँ पर एक सर्कुलर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। ये सर्कुलर बच्चों directorate of education government of NCT की तरफ से 24 फरवरी 2021 को रिलीज़ किया गया है। इसका सब्जेक्ट है कि जो एकेडमिक सेशन है 2020-21 का, उसमें क्लास थर्ड से लेकर एट्थ तक के सभी विद्यार्थियों के लिए जो असेसमेंट्स होगा उसकी गाइडलाइंस हैं, मतलब उनके मार्क्स किस तरह से लगेंगे उसके पूरे निर्देश दिए हुए हैं, और बच्चों के जो मार्क्स अपलोड किए जाएँगे ऑनलाइन लिंक पर उसकी अवेलेबिलिटी है, मतलब उसकी उपलब्धता के बारे में बताया हुआ है। इस सर्कुलर में ये डिस्कस किया हुआ है बच्चों कि सभी बच्चों की जो ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू पढ़ाई हुई थी, क्योंकि दिल्ली में आ, कम से कम आपसे अगर बात करते हैं हम कि मार्च से लेकर अब तक कोई स्कूल्स आपके क्लोज्ड हैं, कोई पढ़ाई नहीं हुई है। क्लास थर्ड से एट्थ तक के बच्चों के लिए सर्कुलर है, तो हम उन्हीं की बात करेंगे, ठीक है। तो जब स्कूल बंद थे तो आपकी क्या हुआ था, ऑनलाइन क्लासेस हुई थी, वर्कशीट्स के थ्रू आपकी स्टडी हुई है, ठीक है, कोई क्लासरूम टीचिंग नहीं हुई है। तो क्लास एट्थ तक के बच्चों का, थर्ड से एट्थ तक के बच्चों का किस तरह से असेसमेंट होगा, उनका वेटेज कैसे लगाया जाएगा मार्क्स का क्लास थर्ड से फिफ्थ तक के, पहले यहाँ वो बताया हुआ है। क्लास सिक्स से एट्थ तक के बच्चों के मार्क्स का वेटेज कैसे लगाया जाएगा यहाँ पर वो बताया हुआ है। तो कैसे लगाया जाएगा बच्चों हम वो डिस्कस करते हैं। पहले क्लास थर्ड से लेकर फिफ्थ तक का जो असेसमेंट्स बेस्ड वर्कशीट्स थी, जो आपने वर्कशीट्स की हैं, ठीक है, सभी बच्चों ने पूरी वर्कशीट्स की होंगी। आई होप जब से वर्कशीट्स आनी स्टार्ट हुई हैं तब से लेके अब तक उन वर्कशीट्स के मार्क्स लगाए जाएँगे। थर्टी मार्क्स आपके थर्ड से फिफ्थ तक के बच्चों के लिए है ये। और जो विंटर ब्रेक में आपको काम दिया हुआ था, मतलब जो आपकी विंटर वेकेशंस हुई थी उसमें जो आपको असाइनमेंट दिए हुए थे उसके थर्टी मार्क्स लगाए जाएँगे। और बच्चों जो आपको अब असाइनमेंट्स या फिर प्रोजेक्ट्स प्रोवाइड कराए जाएँगे कब से, एक मार्च से लेकर पंद्रह मार्च तक उनके फोर्टी मार्क्स लगाए जाएँगे। तो ये कितने हो गए, टोटल हंड्रेड मार्क्स हो गए। सेम प्रोसीजर्स फॉलो किया जाएगा सिक्स टू एट्थ के लिए, बस चेंजेस कितना होगा, यहाँ पर ट्वेंटी है, यहाँ थर्टी है, यहाँ फिफ्टी है। यहाँ क्या था थर्टी थर्टी फोर्टी, यहाँ पर ट्वेंटी, थर्टी, फिफ्टी। तो देखिए जो worksheets हैं क्लास सिक्स से एट्थ तक के बच्चों की, जो उनके लिए worksheets आई थी, उसका वेटेज कितना लगेगा, ट्वेंटी मार्क्स का। और जो विंटर ब्रेक में काम मिला था सिक्स से एट्थ तक के बच्चों को जो असाइनमेंट्स दिए गए थे, ठीक है, असेसमेंट बेस्ड असाइनमेंट, उनके थर्टी मार्क्स लगेंगे। और जो सिक्स से एट्थ तक के बच्चों को एक मार्च 2021 से लेकर पंद्रह मार्च 2021 तक जो बच्चों आपको अब असाइनमेंट्स या प्रोजेक्ट्स दिए जाएंगे करने के लिए, उनके आपके फिफ्टी मार्क्स लगेंगे। तो ट्वेंटी, थर्टी, फिफ्टी हो गए हंड्रेड। तो इस तरह से आपके हंड्रेड में से मार्क्स रखे जाएंगे, ठीक है। ट्वेंटी में से आप कितने गेन करते हैं, थर्टी में से कितने, फिफ्टी में से कितने, वो टोटल हंड्रेड में से आपको मिल जाएंगे। I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको, और मैं आगे और अच्छे से बताऊंगी अभी आपको। तो आपको इतना समझ में आ गया, विंटर ब्रेक में जो असाइनमेंट्स हैं उसके मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। आपको जो एक मार्च से लेकर फिफ्टीन मार्च तक के अब जो आपके असाइनमेंट्स और प्रोजेक्ट्स आपको देंगे टीचर्स करने के लिए, आपको वो कंप्लीट करने, उस पर आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। और जो आपकी worksheets मिली हैं सभी अभी तक करने के लिए, और जो बच्चों ने worksheets करके दी हैं, तो उस पर आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। इस तरह से आप अपने आप मार्क्स गेन कर सकते हैं, आपका रिजल्ट्स उसके बेस पर वेटेज लगाकर आपका बनाया जाएगा। अब यहाँ पर ग्रेडिंग सिस्टम भी है बच्चों, वो देख लेते हैं। Grade grading system grading system में हम देखेंगे कि देखिए 91 से 100 की, मतलब 91 से लेकर 100 तक जो बच्चे मार्क्स गेन करेंगे उनको ए वन ग्रेड मिलेगा, और 81 से 90 तक उनको ए टू, सेवेंटी वन से 80 तक जिनकी परसेंटेज बढ़ेगी उन्हें बी वन, सिक्सटी वन से 70 तक जिनकी परसेंटेज होगी उन्हें बी टू ग्रेड मिलेगा, 51 से 60 तक जिनकी परसेंटेज बनेगी उन्हें सी वन, फोर्टी वन से 50 तक जिनकी परसेंटेज होगी उन्हें सी टू ग्रेड मिलेगा, और जो बच्चे बस पासिंग मार्क्स गेन करेंगे 33 से 40 तक उन्हें डी ग्रेड मिलेगा। ओके स्टूडेंट, तो ये आपको ऐसे मार्क्स मिलेंगे ग्रेड के अकॉर्डिंग। तो बच्चों अब यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस भी हैं, तो ये डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन की तरफ से ये आपका सर्कुलर था, तो थोड़ा सा हिंदी में भी हम देख लेते हैं। आदरणीय अभिभावकगण और प्यारे बच्चों के लिए ये है, आप सभी को सूचित किया जा रहा है कि शिक्षा विभाग डीओई के निर्देशानुसार दिनांक 26 फरवरी के बाद कक्षा नर्सरी से दसवीं तक की प्रतिदिन आने वाली worksheet नहीं आएगी। लेकिन यहाँ पर एक करेक्शन की ज़रूरत है, नर्सरी सॉरी के जी फ़र्स्ट सेकंड की worksheet अभी भी आ रही है बच्चों, लेकिन 26 दो 2021 के बाद क्लास थर्ड से लेकर एट्थ तक के बच्चों की worksheet नहीं आई है, ठीक है, और ना ही आएँगी अब। तो ये जो मैं बता रही हूँ वीडियो, ये है आपकी क्लास थर्ड से लेकर एट्थ तक के बच्चों की, तो आपकी worksheets नहीं आएँगी अब 26 के बाद। अब कोविड 19 महामारी के कारण सभी कक्षाओं का सिलेबस ऑनलाइन शिक्षण द्वारा पूरा करवा दिया गया। ऑलमोस्ट आपका कोर्स कंप्लीट करवा दिया गया worksheets के थ्रू, ठीक है, क्योंकि कोविड 19 के कारण क्या हुआ था, आपके स्कूल्स क्लोज थे, तो या तो ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू, worksheets के थ्रू आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया। कोविड 19 के कारण कक्षा छठी से आठवीं तक की वार्षिक परीक्षा असाइनमेंट्स या प्रोजेक्ट कार्य के द्वारा दिनांक 1 मार्च 2021 से दिनांक 15 मार्च 2021 तक ली जाएगी। तो ये टाइम पीरियड किस चीज़ का है, आपको अपने विंटर ब्रेक वाला काम सबमिट करना है, अपनी worksheet सबमिट करनी है, आपको जो असाइनमेंट्स दिए जाएँगे अभी 1 मार्च से 15 मार्च तक के बीच में वो सबमिट्स करने हैं जो आपने पिछला कर दिया था बच्चों ने, उसके बेस पर वेटेज लगा जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया, आपको सभी विषयों के अध्यापकों अध्यापिकाओं अपने अपने विषय सब्जेक्ट का असाइनमेंट पेपर, असाइनमेंट प्रोजेक्ट आपके सब्जेक्ट ग्रुप में भेज देंगी, ठीक है। आप उनके उत्तर लिखकर सभी सब्जेक्ट के पेपर एक साथ अपने कक्षा, कक्षा अध्यापक और अध्यापक अध्यापिका को, अपने सब्जेक्ट टीचर को अपने माता अथवा पिता के द्वारा विद्यालय में जल्दी से जल्दी जमा करवाने आपको। अच्छा, उत्तर पुस्तिका जो है आंसर शीट जमा करवाने की अंतिम तिथि 8 मार्च से 15 मार्च तक की है। मतलब जो आपको असाइनमेंट्स मिलेंगे आप, वो आपको 8 मार्च से 15 मार्च तक जमा कराने, जो 1 मार्च से 20 मार्च, मतलब 1 मार्च से 15 मार्च तक जो आपको असाइनमेंट्स मिलने हैं वो आपको अभी हैंड टू हैंड अभी सबमिट कराने होंगे। आपके द्वारा अब तक भेजी जा चुकी worksheet का काम 20 अंक का है जो आपने worksheets कंप्लीट की हैं। दिसंबर की छुट्टियों में आपके द्वारा करके भेजा हुआ होमवर्क कितना, 30 मार्क्स का है। तो इस तरह से बच्चों 20 प्लस 30 और 50 अब जो आपको प्रोजेक्ट्स दिए जा रहे हैं उनके तो आपको 100 में से मार्क्स लगेंगे। ओके, तो all the best for your final term assignments, projects, exam. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.